नमस्कार, स्वागत है आपका लोकल न्यूज 24 में। तिलौथू के दुकानदारों ने राष्ट्रीय राजमार्ग डेहरी तिलौथू को घंटों जाम कर दिया। रोहतास जिले के तिलौथू बाजार के दुकानदारों ने फल चौक के समीप आज राष्ट्रीय राजमार्ग डेहरी तिलौथू को घंटों जाम कर दिया, जिससे दोनों तरफ से वाहनों का आवागमन पूरी तरह से ठप हो गई, जिससे कड़ी धूप में यात्रियों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। दुकानदारों ने सड़क जाम से मार्ग को तब तक मुक्त किया जब तिलौथू थाना अध्यक्ष ने जिला अधिकारी के अगले आदेश तक सभी दुकान खोलने को कहा। इस संदर्भ में दुकानदारों ने बताया कि लॉकडाउन होने के बावजूद तिलौथू बाजार के आधा से अधिक दुकानें प्रतिदिन खुलती है, जिससे लॉकडाउन का कोई असर बाजार में नहीं दिखती और पुलिस कभी कभार आकर दुकानदारों पर कहर बनकर टूट पड़ती है और दुकानों को बंद करा देती है, जिससे खार खार दुकानदारों ने यह निर्णय लिया कि जब तक प्रशासन द्वारा गाइडलाइन जारी नहीं किया जाता तब तक तिलौथू डेहरी राष्ट्रीय राजमार्ग जाम रहेगा। जाम की सूचना मिलते ही विधि व्यवस्था प्रभारी शिवजी सिंह ने अपने पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे और दुकानदारों को समझाने बुझाने का प्रयास करने लगे, लेकिन उनकी दुकानदारों ने एक नहीं सुनी। अंततः थाना अध्यक्ष मनोज कुमार के मौके पर आकर दुकानदारों से कहना पड़ा कि जिला अधिकारी के अगले आदेश तक बाजार की सभी दुकानें खुलेंगी। तब जाकर दुकानदारों ने चक्का जाम को मुक्त किया। थाना अध्यक्ष मनोज कुमार ने बताया कि जिला अधिकारी के अगले आदेश तक सभी दुकानें खुलेंगी, आदेश आने के बाद ही दुकान बंद की जाएगी। लोकल न्यूज 24 के लिए तिलौथू से सुधीर कुमार की रिपोर्ट।